नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मेरा नाम सज्जन कुमार है और आज हम बात करेंगे PVC Board, WPC Board, इनके प्राइस अलग अलग क्यों होते हैं।
दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। वीडियो में दिखाया गया प्रोडक्ट अगर आपको पसंद आता है तो आप इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। इस वीडियो के दौरान आपकी स्क्रीन पर एक या दो कूपन कोड स्क्रीन पर डिस्प्ले होंगे, जिनका इस्तेमाल करके आप 10% से लेकर 60% तक का डिस्काउंट बेनिफिट ले सकते हैं। यहाँ मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा, ये कूपन लिमिटेड समय के लिए ही अवेलेबल है और आप इनका सिर्फ एक बार ही इस्तेमाल कर सकते हैं। अब वापस चलते हैं अपनी वीडियो पर।
तो दोस्तों आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा PVC Board और WPC Board दोनों अलग-अलग प्रोडक्ट हैं। अब हम यहाँ पर PVC Board को अपना आधार बना करके इसका विश्लेषण करेंगे और जो विश्लेषण PVC Board के लिए होगा वही विश्लेषण WPC Board के लिए भी मान्य होगा। इसमें हम ये भी कह सकते हैं वह विश्लेषण डब्ल्यूपीसी डोर्स के लिए भी मान्य होगा, क्योंकि WPC Board and WPC doors एक ही तरह के प्रोडक्ट से बनते हैं। यहाँ PVC Board के प्राइस अलग होने के कुछ निम्न कारण हैं। आज भारतवर्ष में 200 से भी ज्यादा मैन्युफैक्चरर अवेलेबल है जो PVC Board का उत्पादन करते हैं, इसीलिए उन सब का प्राइस उनके कॉस्टिंग के हिसाब से अलग-अलग होता है। यह एक कारण था जो स्वाभाविक भी है। अब मैं आपको बताऊंगा एक ही कंपनी के एक ही थिकनेस के बोर्ड का प्राइस अलग-अलग क्यों होता है। दोस्तों इसका सबसे मेन कारण होता है बोर्ड का डेंसिटी। बोर्ड का डेंसिटी अलग-अलग होता है, इसी कारण से बोर्ड का प्राइस अलग-अलग होता है। तो आज मैं इस बात को बिल्कुल सिंपल कर दूंगा और आप इसको आसानी से जानकारी ले पाएंगे कौन सा बोर्ड आपके लिए सही है। आप इस बात को इस तरीके से समझिएगा, बोर्ड का डेंसिटी जितना कम होगा वह उतना नाजुक होगा, उसकी ताकत उतनी कम होगी, और बोर्ड की डेंसिटी जितनी ज्यादा होगी वो उतना ताकतवर होगा, जानदार होगा और मजबूत होगा। जब आप दुकान पे जाते हैं तो दुकानदार बोलता है मेरा बोर्ड अच्छा है, मेरा बोर्ड अच्छा है, आप इसको चेक कर लीजिए। लेकिन आप उसको चेक कैसे करेंगे? आप चेक नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपके पास डेंसिटी चेक करने के लिए कोई मीटर नहीं है। फिर वो आपको दुकानदार बहलाने की कोशिश करता है, वो बोलता है आप इसमें नाखून लगा करके देखिए, नाखून नहीं जा रहा है इसके अंदर में, इसका मतलब बोर्ड मजबूत है। तो मैं यहाँ बताना चाहूंगा आप इस टाइप के बहलावे में भी ना जाए। वो कई बार बोलेगा कॉर्नर के अंदर नाखून लगा करके देखिए, यहाँ भी नाखून नहीं जा रहा है, तो ये भी बहुत मजबूत बोर्ड है, आप इसको ले लीजिए। तो मैं यही बताऊंगा आपको, आप इन बहलावों में ना आए और अपने दिमाग के साथ में काम लीजिए। जो जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उस तरीके से आप इस पर जाइएगा और आप अच्छा बोर्ड आप मार्केट से ले सकते हैं। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है, आप SehrawatBrothers में ऑर्डर कर सकते हैं, आपको ऑनलाइन ऑर्डर करना होगा और बोर्ड आपके घर पे पहुंच जाएगा बगैर किसी टेंशन के। तो आप इस टाइप के नाखून वाले बहलावे में ना जाएं। अगर कोई बोर्ड ऊपर से सख्त है, अंदर से नरम है, तो भी वो बोर्ड अच्छा नहीं है। तो नाखून वाले बहलावे में तब बिल्कुल ना आए। यहाँ पे आपको देखिएगा बोर्ड ऊपर से लेकर नीचे तक एक जैसा ही होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए। आप उसको, उसकी मजबूती को अपने आप से चेक कर सकते हैं, उस पर हाथ लगा करके आप चेक कर सकते हैं बोर्ड एक जैसा है कि नहीं है, उस पर दाग धब्बे निशान तो नहीं है कोई इस टाइप से। ये सब चीज़ें आप चेक कर सकते हैं, ये चीज़ आप चेक कीजिए। अब बात करते हैं हम बोर्ड का डेंसिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे, हमें कैसे पता लगेगा जो दुकानदार ने ये हमें जो बोर्ड दे रहा है, जो बोल रहा है वो सही भी है कि नहीं है।
तो इसको चेक करने का मैं आपको सिंपल फार्मूला बता रहा हूँ, वो आप नोट कर लीजिएगा, आपको हमेशा काम में आएगा। जितने भी पीवीसी या डब्ल्यूपीसी के बोर्ड होते हैं उन सब की जो चौड़ाई होती है वो होती है 1.219 मीटर और इनकी जो लंबाई होती है वो होती है 2.438 मीटर। तो ये आपने चौड़ाई लिया, लंबाई लिया। अब बात करते हैं इसकी थिकनेस की। थिकनेस सभी बोर्ड की अलग-अलग हो सकती है। आप जिस भी बोर्ड का डेंसिटी निकालना चाहें हम वो बोर्ड ले लेंगे। मेरे हाथ में 18 एम एम का बोर्ड है तो हम 18 एम एम की बोर्ड की ही डेंसिटी चेक करेंगे। बोर्ड की लंबाई चौड़ाई अब आपके पास में है, अब आपके पास बोर्ड की थिकनेस भी है, 18 एम एम का बोर्ड है। अब मैं दुकानदार हूँ, मैं बोलता हूँ ये जो बोर्ड है 0.55 डेंसिटी का बोर्ड है और अब मुझे इसको चेक करना है तो इसका सिंपल सा फार्मूला यही है जो मैंने आपको बोर्ड का चौड़ाई बोला, लंबाई बोला, थिकनेस बोला और बोर्ड का डेंसिटी बोला, हम इन चारों को मल्टीप्लाई कर देंगे। जब हम इन चारों को मल्टीप्लाई करते हैं तो जो फिगर सामने निकल करके आती है वो आती है 29.422। तो दोस्तों इस बोर्ड का वेट है 29.422 केजी। अब जो दुकानदार आपको बोर्ड दिखा रहा है अगर उसका वजन इतना ही आ रहा है तो समझ जाइए वो एकदम से सच कह रहा है और आप उसकी बात का भरोसा कर सकते हैं। लेकिन यहाँ अभी भी इसमें एक छोटा सा कैच है, अगर मेरे को इसका सिर्फ वजन ही बढ़ाना है तो हम इसमें कैल्शियम पाउडर मिक्स कर सकते हैं। कैल्शियम पाउडर मिक्स करने से मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट घट जाती है और प्रोडक्ट का वेट बढ़ जाता है। तो दोस्तों लास्ट में मैं इतना ही कहना चाहूँगा, आप जब भी कहीं से बोर्ड लें तो ऐसी जगह से बोर्ड परचेज करें जहां आप भरोसा कर सकते हैं। अगर उस बोर्ड में कोई कमी भी मिलती है तो आप उस बोर्ड को उस कंपनी को वापस कर पाए। आपको ऐसी ही जगह से बोर्ड को लेना चाहिए। मुझे बताते हुए बड़ी खुशी है कि SehrawatBrothers में हम आपको अच्छी क्वालिटी का बोर्ड भी देते हैं। इसके अलावा हम रिप्लेसमेंट के लिए भी हमेशा रेडी रहते हैं, जिसकी कभी नौबत नहीं आती है, क्योंकि हम अपने सभी ग्राहकों को अच्छी से अच्छी क्वालिटी का बोर्ड और बेस्ट से बेस्ट प्राइस पर उपलब्ध कराते हैं। इसीलिए हमारे द्वारा बेचे जाने वाले सभी बोर्ड्स के ऊपर उसका डेंसिटी लिखा होता है। इसको चाहें तो आप खुद से कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे किसी बोर्ड को लेबोरेटरी में टेस्ट भी करा सकते हैं। यहाँ मैंने आपको बताने की कोशिश की आपके लिए कौन सा बोर्ड सही है। इसके बाद भी बोर्ड से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं उनका जवाब दूंगा। अगले वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे सेल्फ एडेसिव कुशनिंग सीट्स के बारे में, या फिर हम बोल सकते हैं ब्रिक पैनल्स के बारे में। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।